क्वेश्चन नंबर 6 का आंसर आप लोग दीजिए, हम देखना चाहते हैं इस क्वेश्चन का आंसर कितने स्टूडेंट दे रहे हैं। इस क्वेश्चन को हम देखना चाहेंगे कितने स्टूडेंट सॉल्व कर रहे हैं, सारे स्टूडेंट आंसर देंगे। ये जो क्वेश्चन है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है। कोई व्यापारी सामान बेचते समय अंकित मूल्य पर 40% छूट देता है और उसे 30% की हानि होती है। यदि वह अंकित मूल्य पर बेचा जाए तो लाभ प्रतिशत होगा। क्या बोल रहे हैं, 40% का छूट जब दे रहे हैं तो 30% की उसे हानि हो जा रही है। अगर उसे अंकित मूल्य पर बेचे, बोल रहे हैं यदि वह अंकित मूल्य पर बेचा जाए तो लाभ क्या होगा, कितने परसेंट का लाभ होगा, ये बताना है। बताए तो ये आसान क्वेश्चन है, करने की जरूरत ही नहीं है। ध्यान से आप सब स्टूडेंट देखेंगे। क्वेश्चन बोल रहा है क्या, कोई व्यापारी सामान बेचते समय अंकित मूल्य पर 40% छूट देता है। एमपी अंकित मूल्य मतलब मार्क प्राइस क्या है, ध्यान दीजिएगा, 100 रुपए मान लिए हैं, 40% का छूट देता है मतलब वस्तु को 60 रुपए में बेचता है। जब वो 60 रुपए में बेचता है तो 30% की हानि हो जाती है। क्या हो जाता है, 30% की हानि हो जाती है। ध्यान दीजिएगा आप सब स्टूडेंट, ज्यादा कुछ करने की जरूरत नहीं है। देखिएगा, यानी 60 रुपए, ये जो 60 रुपए है ये कितना परसेंट हो जा रहा है, 70% हो जा रहा है। ध्यान दीजिएगा, 60 रुपए बराबर क्या है, 70% है। यही तो कह रहा है कि ध्यान दीजिए, थोड़ा सा समझना है। कोई व्यापारी सामान बेचते समय अंकित मूल्य पर 40% का छूट देता है, यानी अंकित मूल्य 100 रुपए है, जब वो 60 रुपए में बेचता है तो 30% की हानि, यानी ये जो 60 रुपए है ये 70% के बराबर है। तो हम लोगों से पूछ रहे हैं यदि वह अंकित मूल्य पर बेचा जाए, यदि वह अंकित मूल्य पर बेचा जाए, यानी जब हम इसे 100 रुपए में बेचेंगे, कितने में, 100 रुपए में बेचेंगे, तो क्या आएगा इधर, 60 रुपए बराबर 70%, तो 100 रुपए बराबर क्या होगा, 70 बटा का 60 और गुने क्या होगा 100। इसी को सोल्व करिए, देखिए 100 से कितना ज्यादा आ रहा है, जितना 100 से ज्यादा होगा उतने परसेंट की प्रॉफिट होगी। यहां 70% का मतलब क्या है, 30% लॉस। यहां पे 100 से जितना ज्यादा होगा वो होगा प्रॉफिट। कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। देखिए 0 से 0 कटा, 70 रहा में 700, ये हुआ 700 बटा का 6। 700 बटा का 6 का मतलब होता है 700 को 6 से भाग करना, 11 छके क्या होता है 66। ध्यान दीजिएगा, 4 40, 6 6 गुने 6 6 6 1 36, और यहां पे हुआ 4, 116 सही 6 बटा, ध्यान दीजिएगा 116 सही 4 बटा 6, यहां पे इसकी जगह पे लिखेंगे 116 सही 4 बटा का 6, 4 बटा का 6 मतलब 2 दूना के 4, 2 3 6, ये हुआ 116 सही, ध्यान दीजिएगा 2 बटा का 3%। तो यहां पे प्रॉफिट कितना हो रहा है, इसमें से 100 माइनस करेंगे तो ये आएगा आपका 16 सही 2 बटा का 3%। 100 से कितना ज्यादा है, 16 सही 2 बटा 3%। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।